स्वैग से करेंगे सबका स्वागत।
Welcome and Namaskar Dosto, मैं देवेंद्र आपका स्वागत करता हूं आपको अपने YouTube channel Sam Tutor club में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको makar sankranti पर निबंध बताया हूं। वीडियो शुरू होने के पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही रोजाना वीडियो आपके लिए लाता रहता हूँ, स्टडी से संबंधित, नए टेक्नोलॉजी संबंधित, इंटरटेनमेंट संबंधित। तो इस तरह के वीडियो मिस नहीं करें, इसके लिए आप हमारे चैनल को Subscribe कर लें और बगल का बेल आइकन भी क्लिक कर दें दोस्तों, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे और आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देख सको दोस्तों। और हाँ दोस्तों, यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें दोस्तों, क्योंकि आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत बड़ा सपोर्ट होता है। आपका लाइक करने से हमें और भी आगे अच्छा वीडियो बनाने की प्रेरणा मिलती है दोस्तों। लाइक और Subscribe करने का कोई पैसा नहीं लगता दोस्तों, यह बिल्कुल फ्री है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा भाई बंधुओं के पास शेयर करें ताकि उन्हें भी नई जानकारी मिल सके दोस्तों। यदि आपके पास हमारे चैनल के प्रति, हमारे वीडियो के प्रति कोई राय, कमेंट या सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें दोस्तों। हमारे चैनल के और भी वीडियो देखने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाए दोस्तों, वहाँ उसका लिंक मिल जाएगा। चलिए शुरू करते हैं।
हमारे चैनल से रोजाना अप टू डेट रहने के लिए Subscribe करें हमारे चैनल को, और हमारे चैनल के द्वारा लोड किए गए किसी वीडियो को मिस नहीं करने के लिए बेल बटन को भी दबा दें दोस्तों। यह बिल्कुल फ्री है।
भारत में हिंदुओं का कई सारे त्योहारों में से एक त्यौहार Makar Sankranti भी है, जिसे 14 जनवरी को मनाया जाता है। इस त्यौहार का एक प्रमुख विशेषता यह है कि यह अलग-अलग तारीखों पर नहीं बल्कि हर साल 14 जनवरी को ही मनाया जाता है। हालांकि यह कभी-कभी एक दिन पहले यानी 13 जनवरी या फिर एक दिन बाद 15 जनवरी को भी मनाया जाता है, लेकिन ऐसा शायद ही कभी होता है। Makar Sankranti सूर्य के गति पे निर्भर करता है, यानी सूर्य जब धनु राशि को छोड़कर मकर राशि में प्रवेश करता है तो सूर्य का Uttarayan गति प्रारंभ होता है, जिसके चलते यह Makar Sankranti मनाया जाता है और उसी चलते ये दिन एक दिन कभी आगे या कभी एक दिन पीछे हो जाता है। भारत के अलग-अलग क्षेत्रों में Makar Sankranti पर्व को अलग-अलग तरह से मनाया जाता है। तमिलनाडु में इसे लोग पोंगल के नाम से मनाते हैं, पंजाब में और हरियाणा में इसे लोहड़ी के रूप में मनाते हैं, वहीं असम में बिहू कहकर इस पर्व को मनाया जाता है। आंध्र प्रदेश, केरल, कर्नाटक में इसे संक्रांति ही कहा जाता है। बिहार और उत्तर प्रदेश में इसे Makar Sankranti कहा जाता है। hindi कैलेंडर के अनुसार माघ महीने का पहला गंगा स्नान इस दिन से ही शुरू होता है, जो शिवरात्रि के आखिरी स्नान तक चलता है।
इस दिन लोग गंगा स्नान भी करने जाते हैं। इस दिन से लोग मानते हैं कि शुभ दिन का शुरुआत हो गया। इसके पीछे बहुत सारी पौराणिक कथाएं भी हैं। एक पौराणिक कथा यह भी है कि जब महाभारत में भीष्म पितामह को अर्जुन ने बाणों की सैया पर लिटा दिया था तो उन्हें इच्छा मृत्यु का वरदान प्राप्त होते हुए भी वे नहीं मरना चाह रहे थे, क्योंकि उस समय सूर्य धनु राशि में था और मकर राशि में प्रवेश करने का इंतजार कर रहे थे। जब सूर्य मकर राशि में प्रवेश किया तब उन्होंने मृत्यु को प्राप्त किया था। Makar Sankranti को पिता पुत्र का शुभ मिलन दिन कहा जाता है, क्योंकि इस दिन सूर्य भगवान अपने बेटे शनि से मिलने के लिए धनु राशि से मकर राशि में जाते हैं, क्योंकि शनिदेव उस समय मकर राशि का प्रतिनिधित्व कर रहे होते हैं, इसलिए भी इस दिन को शुभ माना जाता है। और उसके बाद से किसानों में खुशी आ जाती है, नए फसल को बोने के तैयारी चालू कर देते हैं। इस दिन से सूर्य Uttarayan दिशा में उदय होना चालू हो जाता है, जिससे दिन बड़ा होना चालू होता है और मौसम में परिवर्तन आना भी चालू हो जाता है। Uttarayan वाले दिन को देवताओं का दिन माना जाता है। ऐसा भी माना जाता है कि इस समय जिन्हें मृत्यु की प्राप्ति होती है उन्हें स्वर्ग मिलता है। इसीलिए भीष्म पितामह ने भी मृत्यु की प्राप्ति Makar Sankranti के बाद किया था। Makar Sankranti के दिन को मुख्य रूप से दान का पर्व माना जाता है। इस दिन लोग तिल का सेवन करते हैं। चूँकि तिल ऊपर से काला लेकिन अंदर से वह सफ़ेद होता है और उस तिल को यदि आप ऐसे भी ऊपर से हाथ से रगड़ते हो तो वह सफ़ेद हो जाता है। यह संकेत देता है कि आप ऊपर से कैसे भी रहो लेकिन आपका मन स्वच्छ और साफ होना चाहिए। इसीलिए ऐसा भी माना जाता है कि Makar Sankranti में तिल का सेवन करने से पुराने दोष दूर हो जाते हैं, ग्रह गोचर टल जाते हैं। इस दिन उत्तर प्रदेश के इलाके में और पश्चिमी बिहार में खिचड़ी का सेवन किया जाता है और इस दिन को दान का भी दिन माना जाता है। बिहार में लोग खूब धूमधाम से इस पर्व को मनाते हैं। इस दिन लोग दही, चूड़ा, भूरा, तिलकुट, मस्का एक साथ मिलाकर खाते हैं। नेता मंत्री लोग इस दिन अपने सगे संबंधियों, मंत्री विधायकों को अपने घर पर दावत देते हैं और उन्हें दही, चूड़ा, तिलकुट का भोजन कराते हैं। लोग इस दिन को भाईचारे के रूप में मनाते हैं। ऐसा माना जाता है कि इस दिन से लोगों में काम करने के प्रति जागरूकता ज़्यादा आ जाता है, क्योंकि मौसम धीरे-धीरे गर्म होना चालू हो जाता है। राजस्थान, गुजरात वगैरह में तिल का लड्डू बनाया जाता है।
जबकि बिहार में इस तरह तिलकुट बनाया जाता है और लोग उसे खाते हैं। इस दिन लोग एक दूसरे के घरों में जाकर खाना खाते हैं, जिससे उन लोगों में प्रेम और भाईचारे की भावना बढ़ती है। इस दिन का एक विशेष महत्व और ये भी है कि इस दिन लोग भोजन करने के बाद पतंग उड़ाने का प्रोग्राम बनाते हैं और बड़े फील्ड में या फिर अपने घर के छत पर जाकर पतंग उड़ाते हैं। गुजरात में इसका बहुत ज़्यादा प्रचलन है, जिसके चलते गुजरात में पतंग उड़ाने का प्रतियोगिता भी शुरू किया जाता है और लोग उसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। भारत में कई तरह की परंपरा और संस्कृतियों के कारण यह पर्व हर राज्य में अलग-अलग ढंग से मनाया जाता है। इसी के साथ अब मैं ये निबंध समाप्त करता हूँ और ये दुआ करता हूँ कि आपका makar sankranti बहुत अच्छा ढंग से बीते। Wish you very very happy Makar Sankranti. उम्मीद करता हूं दोस्तों हमारे द्वारा बनाया गया वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें दोस्तों, इसे ज़्यादा से ज़्यादा भाई बंधु पर शेयर करें। हाँ, यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया तो चैनल को Subscribe कर लीजिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।
स्वैग से करेंगे सबका स्वागत।